तो आज की इस वीडियो क्लास में सभी बच्चों का स्वागत है। आज हम लोग गणित का अध्याय 3 का प्रश्नावली 3.3 जो इसकी लास्ट एक्सरसाइज है, इसके बाद चौथा अध्याय है आंकड़ों का प्रबंधन, वो हम लोग बाद में शुरू करेंगे। हम लोग 3.3 का आज पहला प्रश्न पिछले वीडियो क्लास में पढ़ चुके हैं। आज हम लोग दूसरा प्रश्न और उसके आगे के प्रश्न को हल करेंगे। तो दूसरा प्रश्न है बच्चों, हल कीजिए। ठीक है, इसका पहला प्रश्न चालीस दशमलव पांच में हमें भाग देना है दो दशमलव दो से। तो चलिए शुरू करते हैं फटाक से। तो देखिए चालीस दशमलव चालीस दशमलव पांच में हमें भाग देना है दो दशमलव दो से। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। चालीस दशमलव पांच में सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चों, इस दशमलव को हटाएंगे। इस दशमलव को हटाने के लिए हम इसकी जगह एक और दशमलव के बाद जितनी संख्या होती उतना शून्य से हम उसे भाग देते हैं। ठीक है, तो दस हो गया। यहाँ पे हमें भाग देना है दो दशमलव दो से। तो यह दशमलव को हटाने के लिए हम इसमें एक और शून्य दस से भाग देंगे। दशमलव की जगह एक और जितनी भी संख्या दशमलव के बाद होती है उतनी संख्या के लिए उतने शून्य से हम भाग देते हैं। तो ये हो गया, तो हमारा ये दशमलव हट गया। तो चार सौ पांच बटे दस में भाग देना है हमें बाईस बटे दस से। ठीक है, तो चार सौ पांच बटे दस क्या करते हैं बच्चों, हम भाग की जगह पे गुना का चिन्ह देते हैं और जो जो जिस भिन्न से हमें भाग देना उसका हम व्युत्क्रम उसका उल्टा लिखते हैं। दस बटे बाईस, तो ये दस और यह दस कट गया, तो कितना हो गया बच्चों, चार सौ पांच में बाईस से हमें भाग देना है। चार सौ पांच में हमें बाईस से भाग देना है। तो चलिए हम लोग भाग देते हैं। चार सौ पांच में हम बाईस से भाग देते हैं। तो देखिए चार एक बाईस एक बाईस, ठीक है, दस में से दो गया आठ और चार में से दो गया एक, ठीक है, और यह हो गया पांच, एक सौ पचासी, ठीक है। फिर बाईस में हम आठ से करीब करीब भाग भाग देंगे। आठ दूनी सोलह, एक लगा हाथ में, आठ दूनी सोलह, एक सत्तर, एक सौ छिहत्तर, तो बाईस अटे एक सौ छिहत्तर और इधर से एक हाथ से लिए पंद्रह, पंद्रह में से छह गया नौ, ठीक है, और यहाँ बच गया सात, ये कट गया, ठीक है। फिर हम दशमलव लेंगे और यहाँ शून्य रखेंगे, ठीक है। तो बाईस से करीब आपको बाईस से करीब चार बार में, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, करीब करीब चार बार में, तो यह हो गया अट्ठासी। इधर से एक हाथ से लिए दस में से आठ गया दो, ठीक है, और यह कट गया। तो करीब करीब अठारह दशमलव चार, अगर हम एक दशमलव तक का उत्तर लिखें तो यह आ जाएगा उत्तर बच्चों अठारह दशमलव चार। तो यह हो गया पहला। चलिए दूसरा करते हैं हम लोग।
दूसरा प्रश्न है इसमें चालीस दशमलव पांच, चालीस दशमलव पांच में बच्चों में भाग देना है एक हजार से, ठीक है। चालीस दशमलव पांच में हमें भाग देना है एक हजार से। तो चलिए करते हैं इसको। चालीस दशमलव पांच, सबसे पहले इस दशमलव को हटाने के लिए हमने इसमें दस से भाग दिया और इसमें हमें भाग देना है एक हजार से, और किसी भी संख्या के नीचे एक होता है तो हम एक लिख देंगे। तो चार सौ पांच बटे दस में हमें भाग देना है एक हजार बटे एक से, ठीक है। तो चार सौ पांच बटे दस गुना एक बटे एक हजार, ठीक है। चार सौ पांच में एक से गुना किए तो एक, और दस में एक हजार से गुना करेंगे हम तो कितना हो जाएगा एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यानी करीब करीब दस हजार। अब क्या करेंगे बच्चों, चार सौ पांच इसको हम लिख सकते हैं दस टू द पावर फोर। क्या लिख सकते हैं बच्चों, ten to the power four, क्योंकि एक दो तीन चार शून्य है। फिर इसे आप लिखेंगे चार सौ पांच और इस ten to the power four को हम ऊपर ले जाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा, ten to the power minus four. हमें पता है चालीस दस चालीस दस चार सौ पांच दशमलव शून्य गुना ten to the power minus four. ये मैं इसलिए लिखती हूं ताकि ये आपको आसानी हो समझने में, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों चार सौ पांच दशमलव शून्य गुना ten to the power minus four. इसका अर्थ यह होता है कि ten to the power minus four को हटाने के लिए हमको ये दशमलव जो है इधर हमें दाईं से बाएं की ओर ले जाएंगे। तो देखिए चार संख्या के बाद हमें दशमलव लगाना है। तो पहली संख्या पांच हो गई, एक शून्य दूसरी संख्या, तीसरी संख्या चार, लेकिन यहाँ चार संख्या दी हुई है और हमें चार संख्या बनाने के लिए यहाँ पे शून्य लगाना पड़ता है। तो एक दो तीन चार, तो यह हो गया आपका उत्तर, ठीक है, शून्य दशमलव शून्य चार शून्य पांच। चलिए तीसरा प्रश्न करते हैं इसका हम लोग। तीसरा प्रश्न है बच्चों, दो दशमलव पांच में हमें भाग देना है शून्य दशमलव पांच से। तो चलिए इसको करते हैं दो दशमलव पांच, इस दशमलव को हटाने के लिए हमने दस से भाग दिया, भागा शून्य दशमलव पांच, ये दशमलव हटाने के लिए हमने इसमें दस से भाग दिया। तो देखिए पच्चीस बटे दस में भाग देना है पांच बटे दस से, ठीक है। और इसके बाद पच्चीस बटे दस भाग की जगह क्या हो जाएगा, गुना, और यह इसका व्युत्क्रम दस बटे पांच, तो दस और दस कट गया, यानी कि पच्चीस बटे पांच बराबर आपका पांच उत्तर आ गया, ठीक है। तीसरा हो गया। चौथा, चौथा है बच्चों आठ में हमें भाग देना है शून्य दशमलव दो पांच से। चलिए इसको करते हैं। आठ बटे एक में हमें भाग देना है शून्य दशमलव दो पांच। इस दशमलव को हटाने के लिए हमने इसमें सौ से भाग दिया, क्योंकि दो शून्य, दो संख्या दशमलव के बाद तो दो शून्य रखेंगे, ठीक है। तो आठ बटे एक गुना, अब इसको हम इसका व्युत्क्रम लिख सकते हैं सौ बटे पच्चीस, ठीक है। आठ में सौ से गुना करेंगे बच्चों तो आठ सौ, और पच्चीस में एक से गुना करेंगे तो पच्चीस, आठ सौ बटे पच्चीस, ठीक है। तो हम आठ सौ में पच्चीस से भाग देंगे तो पच्चीस एक पच्चीस, पच्चीस त्रिका पचहत्तर, दस में से पांच गया पांच और यह कट गया और यह आ गया शून्य, पच्चीस दूनी पचास, ठीक है। तो हमारा उत्तर आ गया बच्चों यह बत्तीस। क्या उत्तर आ गया बच्चों हमारा? बत्तीस उत्तर आ गया। चलिए पांचवा प्रश्न करते हैं। पांचवा प्रश्न है बच्चों, एक में हमें भाग देना है शून्य दशमलव दो पांच से। एक में हमें भाग देना है शून्य दशमलव दो पांच से, तो एक बटे एक में भाग देना है शून्य दशमलव दो पांच, तो यह दशमलव हटाने के लिए हम इसमें सौ से भाग दिए, तो एक बटे एक में हमें भाग देना है पच्चीस बटे सौ से, ठीक है। तो एक बटे एक गुना सौ बटे पच्चीस, तो एक में सौ से गुना किए सौ आया, और पच्चीस में एक से गुना किए तो पच्चीस आया, तो पच्चीस चौका सौ, तो ये आ गया उत्तर आपका चार, ठीक है। चलिए छठा प्रश्न करते हैं। छठा प्रश्न है बच्चों, शून्य में शून्य में हमें भाग देना है शून्य दशमलव पांच से। शून्य में हमें भाग देना है शून्य दशमलव पांच से। तो चलिए शुरू करते हैं। शून्य दशमलव एक में हमें भाग देना है शून्य दशमलव पांच से, तो यह दशमलव हटाने के लिए हमने इसमें दस में भाग दिया। शून्य दशमलव एक में हमें भाग देना है पांच बटे दस से, ठीक है। तो शून्य दशमलव एक गुना दस बटे पांच। अब देखिए दस में आप शून्य से जब आप गुना करेंगे तो शून्य ही आएगा। तो किसी संख्या में जब हम गुना करते हैं तो क्या होता है बच्चों, शून्य ही आता है। तो ये उत्तर हो गया आपका शून्य। सातवां प्रश्न, पांच में अगर हम पांच से गुना करते हैं तो शून्य बचे पांच शून्य होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका। और सातवां प्रश्न है बच्चों, शून्य दशमलव दो में हमें भाग देना है शून्य दशमलव दो से। तो देखिए शून्य दशमलव दो, ये शून्य दशमलव हटाने के लिए दस से भाग दिए, शून्य दशमलव दो या दशमलव हटाने में हमने दस से भाग दिया। दो बटे दस में भाग देना है दो बटे दस से, ठीक है। तो दो बटे दस गुना दस बटे दो, दस से दस एक बार में कटा, दो से दो एक बार में कटा, एक बटे एक बराबर एक। तो ये आ गया आपका उत्तर एक, ठीक है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है तीसरा प्रश्न, एक कपड़े के थान की कुल लंबाई बत्तीस दशमलव पचास मीटर है, ठीक है। कोई कपड़ा है एक थान का जिसकी लंबाई इतनी दी हुई है। यदि एक छात्रा की पोशाक तीन दशमलव दो पांच मीटर कपड़े से बनती है तो कपड़े के एक थान से कितनी छात्राओं के लिए पोशाक बनाई जा सकती है? मतलब एक बच्चे के कपड़े के लिए तीन दशमलव दो पांच लगता है, तो बत्तीस दशमलव पांच चार मीटर में कितने बच्चों का बनेगा? तो इसके लिए क्या करेंगे बच्चों, हम भाग देंगे। बत्तीस दशमलव पचास में तीन दशमलव दो पांच से जब हम भाग देंगे तो हमारा यह उत्तर आएगा। तो चलिए तीसरा प्रश्न हल करते हैं हम लोग। तो तीसरा प्रश्न है, देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है, कपड़े की थान की लंबाई कितनी है बच्चों? बत्तीस दशमलव पचास मीटर है। कितनी है? बत्तीस दशमलव पचास मीटर है, ठीक है। इसके बाद एक छात्रा को पोशाक में कितना मीटर लगता है बच्चों? तो तीन दशमलव दो पांच मीटर लगता है, तीन दशमलव दो पांच मीटर लगता है, ठीक है। एक छात्रा का पोशाक में तीन दशमलव दो पांच लगता है। कपड़े की थान की पूरी लंबाई बत्तीस दशमलव पचास है। तो कुल पोशाक की जो संख्या होगी बच्चों वो क्या करेंगे, हमने बताया ना, इसमें भाग देंगे। बत्तीस दशमलव पचास में तीन दशमलव दो पच्चीस से हम भाग देंगे। तो हम क्या करेंगे, देखिए इसको लिखेंगे बत्तीस दशमलव पचास में भाग देंगे तीन दशमलव दो पांच से, ठीक है। तो देखिए यह दशमलव हटाने के लिए हमने इसमें नीचे सौ से भाग दिया और यह दशमलव हटाने के लिए हमने इसमें नीचे सौ से भाग दिया। तब लिखिए दशमलव हटाते हैं, बत्तीस पचास बटे सौ में हमें भाग देना है तीन सौ पच्चीस बटे सौ, ठीक है। तो बत्तीस पचास बटे सौ भाग के जगह बच्चों यहाँ गुना और इसका व्युत्क्रम सौ बटे तीन सौ पच्चीस। तो सौ से सौ कट गया बच्चों और तीन सौ पच्चीस से ये कितने बार में कटेगा, दस बार में कटेगा। कितने बार में? ये तीन सौ पच्चीस से ये बत्तीस सौ पचास कितने बार में कटा, दस बार में। तो ये उत्तर आ गया आपका दस, आपका आंसर आ गया। मतलब दस बच्चों के पोशाक का बनेगा, ठीक है। इसमें उत्तर है कि कितने आ, कितनी छात्राओं के लिए पोशाक बनाई जा सकती है बच्चों, तो दस छात्राओं के लिए पोशाक बनाई जा सकती है। आप लिख सकते हैं दस छात्राओं, दस छात्राओं के लिए, ठीक है। कितने छात्राओं के लिए बना सकते हैं पोशाक, दस छात्राओं के लिए बना सकते हैं। चलिए अब देखिए बच्चों यहाँ पे नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन है, किसी आयत का क्षेत्रफल छह दशमलव पांच वर्ग मीटर है, ठीक है। यदि उसकी चौड़ाई एक दशमलव दो पांच मीटर की हो तो लंबाई ज्ञात कीजिए, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पे आयत का क्षेत्रफल कितना दिया है बच्चों? आयत का क्षेत्रफल दिया है छह दशमलव पांच वर्ग मीटर, छह दशमलव पांच वर्ग मीटर, ठीक है। आयत की चौड़ाई, तो आयत की चौड़ाई कितनी दी है बच्चों? एक दशमलव दो पांच मीटर। आयत की चौड़ाई कितनी दी है? एक दशमलव दो पांच मीटर। तो आयत की लंबाई को हम मान लेते हैं बच्चों की x है। क्या है? आयत की लंबाई मान लेते हैं बच्चों x है। यही लंबाई हमें निकालनी है, ठीक है। तो देखिए आयत का जो क्षेत्रफल होता है लंबाई गुना चौड़ाई होता है। आयत का जो क्षेत्रफल होता है लंबाई गुना चौड़ाई। तो देखिए यहाँ पे आयत का क्षेत्रफल छह दशमलव पांच दिया, तो हम यहाँ लिखेंगे छह दशमलव पांच बराबर लंबाई हमें निकालनी है तो हम यहाँ x लिखेंगे लंबाई की जगह, गुना चौड़ाई कितनी है बच्चों? एक दशमलव दो पांच चौड़ाई है, ठीक है। अब इसको हम हल करेंगे तो x बराबर हो जाएगा बच्चों छह दशमलव पांच बटे एक दशमलव दो पांच। कैसे? छह दशमलव पांच और x में इसका गुना करेंगे तो यह वाला इक्वेशन आ जाएगा। इसके नीचे एक एक रहता है, यानी इसका इससे गुना, इसका इससे गुना, तो आपकी इक्वेशन आ जाती है, ठीक है। तब हम इसको भाग देंगे, छह दशमलव पांच में हमें भाग देना है एक दशमलव दो पांच से। तो क्या करेंगे, यह दशमलव हटाने के लिए हम इसमें दस से भाग देंगे, यह दशमलव हटाने के लिए हम इसमें सौ से भाग देंगे। अब देखिए पैंसठ बटे दस में हमें भाग देना है एक सौ पच्चीस बटे सौ से, ठीक है। तो पैंसठ बटे दस गुना सौ बटे एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो यह एक शून्य से एक शून्य कट गया, पांच से यह पच्चीस बार में कटा, पांच से यह तेरह बार में कटा, ठीक है। फिर पांच से यह पांच बार में कटा और पांच से यह दो बार में कटा, तो तेरह गुना दो बटे पांच कितना हो गया बच्चों? छब्बीस बटे पांच। और जब हम छब्बीस में पांच से भाग देंगे तो उत्तर आ जाएगा बच्चों हमारा पांच दशमलव दो मीटर, ठीक है। कितना उत्तर आ जाएगा बच्चों? पांच दशमलव दो मीटर। जब छब्बीस में आप पांच से भाग देंगे तो पांच दशमलव दो। देखिए पांच पच्चीस पच्चीस और एक बचेगा, ठीक है। और हम दशमलव लेके शून्य, पांच दूनी दस, पांच दशमलव दो मीटर। चलिए यहाँ पे देखते हैं पांचवा प्रश्न है, एक मोबाइल कंपनी तीन पैसे प्रति सेकंड की दर से कॉल करने की चार्ज लेती है। यदि सोनाली द्वारा फोन पर जीरो दशमलव नौ रुपया लगता है तो उसने कितने समय तक मोबाइल पर बात की? तो चलिए इसको हल करते हैं। यहाँ पे देखिए एक सेकंड बात करने में तीन पैसा लगा, ठीक है, एक सेकंड बात करने में तीन पैसा लगा, तो जीरो दशमलव नौ रुपया बात किया उस, जब उसने बात किया तो जीरो दशमलव नौ रुपया लगा। तो बोल रहा है प्रश्न में कि उसको कितना समय उसने बात की, कितना समय उसने बात की। तो देखिए बच्चों यहाँ पैसे में दिया हुआ और यहाँ पे जीरो दशमलव नौ रुपया लगा, तो सबसे पहले हम रुपए को क्या करेंगे, पैसा में बदलेंगे।
तो आपको पता है बच्चों, एक रुपया में सौ पैसा होता है। कितना होता है बच्चों? एक रुपया में सौ पैसा होता है। जो ज़ीरो दशमलव नौ रुपया में कितना पैसा होगा? क्या करेंगे हम? ज़ीरो दशमलव नौ से सौ का गुना करेंगे। जब ज़ीरो दशमलव नौ में हम सौ से गुना करेंगे, कितना आ जाएगा बच्चों? नब्बे पैसा। ठीक है, कितना आ गया बच्चों? नब्बे पैसा। यानी उसने नब्बे पैसा बात किया तो कितना पैसा कटा बच्चों उसका? नब्बे पैसा कटा। तो कितना समय उसने बात किया? तो अब हम क्या करेंगे? तो देखिए यहाँ पे लिखेंगे, तीन पैसा बात करने में एक सेकंड लगा। मैंने सेकंड को एस ई सी शॉर्ट में लिखा है। तीन पैसा बात करने में तीन पै, तीन पैसा लगता है एक सेकंड बात करने में, ठीक है? तो यहाँ नब्बे पैसा लगा है उसको, तो नब्बे पैसा लगेगा बात करने में, कितना सेकंड लगेगा? तो एक बटे तीन गुना नब्बे, ठीक है? यानी नब्बे बटे तीन, तो यह कट गया तीस बार में, यानी कि तीस सेकंड लगेगा, ठीक है? यहाँ पे सेकंड लिखेंगे। तीन पैसा लगा एक, तीन पैसा लगा, तीन पैसा में एक सेकंड बात हुआ, तो नब्बे पैसा में एक बटे तीन गुना नब्बे सेकंड बात हुआ, यानी नब्बे बटे तीन बराबर तीस सेकंड बात हुआ। चलिए अब देखिए यहाँ पे छठा प्रश्न है बच्चों। एक आदमी ने लगातार दस दशमलव पांच घंटे तक सिलाई की, ठीक है? कितने घंटे? साढ़े दस घंटे तक सिलाई की। यदि वह साढ़े तीन घंटे में एक सलवार सिलता है तो उसने कुल कितनी सलवार सिली, ठीक है? तो चलिए इसका क्वेश्चन करते हैं हम लोग, इसका क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने लिखा है एक सलवार बनाने में लगा, ठीक है, तो ये वाला प्रश्न हल करते हैं। एक सलवार बनाने में लगा समय, माने एक सलवार बनने में कितना समय लगा बच्चों? तीन दशमलव पांच घंटे लगा, ठीक है। तो दस दशमलव पांच घंटे में बने सलवारों की संख्या क्या करेंगे बच्चों? दस दशमलव पांच से तीन दशमलव पांच में भाग देंगे। दस दशमलव पांच में तीन दशमलव पांच से हम भाग देंगे तो समय पता चल जाए तो कितना घंटे में सलवारों की जो कितनी सलवार, कुल कितनी सलवार सिली ये हमें पता चल जाएगा। एक सलवार बनाने में लगा साढ़े तीन घंटा, तो साढ़े दस घंटे में बने सलवारों की संख्या क्या होगी बच्चों? दस दशमलव पांच में हम तीन दशमलव पांच से भाग दे देंगे, ठीक है। तो चलिए इसमें भाग देते हैं। दस दशमलव पांच में हमें भाग देना है तीन दशमलव पांच से, तो यह दशमलव हटाने के लिए दस से भाग दिया और यह दशमलव हटाने के लिए हमने दस से भाग दिया। तो एक सौ पांच बटे दस में भाग देना है पैंतीस बटे दस से, ठीक है। तो एक सौ पांच बटे दस गुना दस बटे पैंतीस, तो यह दस यह दस कट गया, ठीक है बच्चों। और एक सौ पांच पैंतीस, पैंतीस से जब तीन बार में एक सौ पांच कटेगा, कितने बार में कटा बच्चों?
तीन बार में। तो यह आ गया उत्तर आपका तीन। देखिए एक सौ पैंतीस में तीन से जब हम गुना करें, तीन पच्चे पंद्रह, एक लगा हाथ में, तीन तिरिका नौ, एक दस, एक सौ पांच। ठीक है, तो उत्तर आ गया तीन। तो इसका उत्तर क्या होगा बच्चों, साढ़े दस घंटे में तीन सलवार बनेंगे। तो हम इसको लिख सकते हैं दस दशमलव पांच घंटे में तीन सलवार बनेंगे, या इसका उत्तर आएगा तीन सलवार बनेंगे। ठीक है, अब बच्चों आपका लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है। देखिए, लस्सी के पंद्रह पैकेट का वजन एक दशमलव चार सात किलोग्राम है, तो एक पैकेट का वजन ज्ञात कीजिए। ठीक है, पंद्रह पैकेट का वजन दिया हुआ है, तो लस्सी के पंद्रह पैकेट का वजन जो है बच्चों वह कितना है, एक दशमलव चार सात केजी है। कितना है, केजी। ठीक है, तो एक दशमलव चार सात लस्सी के एक पैकेट का वजन कितना होगा। ठीक है, तो एक पैकेट का वजन कितना होगा, तो एक दशमलव चार सात में हम क्या करेंगे, पंद्रह से भाग दे देंगे। ठीक है, पंद्रह पैकेट का वजन इतना है, तो एक पैकेट का वजन कितना हो जाएगा बच्चों, एक दशमलव चार सात बटे पंद्रह। तो चलिए इसको हम करते हैं, एक सौ सैतालीस में हमें भाग, एक दशमलव चार सात में हमें भाग देना है किससे बच्चों, पंद्रह से। ठीक है, तो एक दशमलव चार सात में दशमलव हटाने के लिए हमने सौ से भाग दिया और भाग देना है पंद्रह बटे एक से। ठीक है, तो एक बटे सैतालीस बटे सौ गुना एक बटे पंद्रह। ठीक है, हम इसको लिख सकते हैं एक सौ सैतालीस बटे पंद्रह गुना एक बटे सौ। इसको हम आगे पीछे करके लिख सकते हैं। तो चलिए अब एक सौ सैतालीस में आपको भाग देना है बच्चों पंद्रह से। तो देखिए एक सौ सैतालीस में हम पंद्रह से भाग देंगे। ठीक है, तो सीधे पंद्रह नवा एक सौ पैंतीस, सात में से पांच किया दो, यहाँ ये कट, चार में से तीन गया एक। ठीक है, तो बारह नहीं कटेगा, दशमलव लेंगे यहाँ शून्य, पंद्रह अठे एक सौ बीस यानी नौ दशमलव आठ। तो एक सौ सैतालीस बटे पंद्रह में कितना आ गया, नौ दशमलव आठ गुना एक बटे सौ। हम इसको लिख सकते हैं नौ दशमलव आठ बटे सौ, और इसको हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, नौ दशमलव आठ बटे दस टू the power to. ठीक है, अब हम इसको लिख सकते हैं नौ दशमलव आठ गुना टेन टू द पावर, जब ये ऊपर जाएगा तो माइनस टू। तो यहाँ देखिए माइनस टू को हटाने के लिए इस दशमलव को दाएं से बाएं की ओर इधर ले जाना पड़ेगा। तो नौ और शून्य दो संख्या हो गई, ये एक संख्या थी और यहाँ पे दो संख्या के बाद लगाना है तो एक शून्य हमने बैठा दिया और यहाँ पे शून्य। तो हमारा उत्तर आ गया बच्चों तो नौ दशमलव आठ बटे सौ बराबर नौ दशमलव आठ बटे दस टू दी पावर टू, नौ दशमलव आठ गुना ten to the power minus two, जब हम इसे ऊपर ले गए तो फिर क्या करेंगे, दशमलव को हम सकाएंगे तो जीरो दशमलव शून्य दशमलव शून्य नौ आठ के जी, ठीक है, ग्राम नहीं के जी, ठीक है। तो ये आपका 3.3 आज यहाँ पूरा हुआ और नेक्स्ट हम लोग चौथा चैप्टर आंकड़ों का प्रबंधन पढ़ेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए।